नमस्कार जुस्तों मैं राज पांडे आप देख रहे हैं आर्सीय उट्डी आप सभी का आर्सीय उट्वीड चैनल पर हार जीख स्भागत हैं मेरे दूर आपसे वादा किया गया है कि ऐसी खबर दूंगा जो कि स्थोफिदी अथेंटिक होगा सबसे अथेंटिक नया और होना चाहिए अगर आपने 500 लाइक पार कर दिया तो मैं मालूंगा कि आप जो है वीडियो को दिल से देखते हैं और बातों को समझना चाहते हैं नहीं तो आप अपना समय पास करते हैं आपको जीवन में कुछ करना नहीं है सासल मैं आपको उदादू अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो वादा करता हूं और वादा मैं निभाओंगा सबसे अथेंटिक सही सठीक जानकारी में आप तो पहुंचाऊंगा हर एक छेतर का तो पहली खबर के बारें बात कर लेते हैं दोस्तों आपको मालूम होगा कि पांच राज्यों में चुना हुआ और तीन राज्यों में बीजीपी की बंपर जीत हुई लेकिन एक खबर सामने आया है इसे देखकर आप चौंग जाएंगे ऐसे परताशियों का नाम आ रहा है ऐसे परताशी हैं जिनका कहना है उन्हें खुद का ओट नहीं मिला ऐसा हो ही नहीं सकता कि ब्यक्ति को खुद क ओट ना मिले अगर यह बात सई है तो सो फीदी बेखती कह सकता है कि एबियम में तो कुछ सेटिंग जरूर है तो आपकी क्या रहा है खुद का ओट ना मिलना किस बात का संकेत है एक हर्यारा की है और हर्यारा के समझ में जो ग्राप बताया गया है उस ग्राप को आप देख सकते हैं हर्यारा में जो है कुछ सार्फीदी आबादी गरीवी रेखा से नीचे है 42 लाग को नहीं मिल रहा राशन किन सरकार इस पर कुछ कर नहीं पा रही बरतमार में किन सरकार की रिकार्ड में हर्यारा में एक दस्मनों 26 कर लोग ही गरीब उसी से राशन का वंटन राश रिखेंदा की बारें बात करते हैं जैसा कि आपको मालुब होगा कि ये बीम पर आरोप लगते रहे हैं और इबीम पर जो आरोप लग रहे हैं उस पर भाड़पा के द्वारा कुछ कहा नहीं दा रहा हैं चोरी होती है तो मोदी जी को इस पर कुछ एक्षन लेने के वशकता नहीं क्योंकि तीन ही लोग बोल हैं बाकी राश्टिय दल की पार्टिया जो है इबियम के पच्छ में हैं कि इबियम सही इबियम से उठ होना चाहिए लेकिन अगर भाश्पा को छोड़ के सभी राश्टि ही कर रहा हूँत के थे राश्छ में अगर वश्पा को छोड़ सभी राश्टिय दल बैलेट पेपर से चुनाओ करा नहीं चाहती है अगर वास्तों में जनता आपके पच्छ में हैं जनता भाजपा के पच्छे में है और जनता जो है ओट देकर भाजपा को जिता रही है तो एक बार सभी पार्टियों को बुला कर इस्टांप पर लिखवा लेना चाहिए और लोग सभा का चुनाओ एक बार वलनी एक बार आगे से इवियम पे हो अगर भाजपा जीत जाती है तो आगे से इवियम पे चुनाओ हो 2019 से लेकिन 24 में सभी को संतुष्ट करने के लिए क्योंकि केंजर में आपकी सरकार जिसकी सत्ता होती है उसे सभी को संतुष्ट करना पड़ता है तो एक बार बायलेट पेपर से चुनाओ हो जाए जो आरोप लगते हैं वह आरोप भी समा बाकी 25 दल पार्टियां जो हैं यानि कि सभी राष्टी पार्टियां बैलेट पेपर के पच्छ में तो एक पार्टी ही क्यों क्यों एबियम से चुनाओ चाती है यानि भाजपा आपका उन्योंक्स में ज़रूब होता है अगली अपडेट के बार में बात करते हैं सेना की तरित पर होम गार्ट को भी मिलेगा कैंटीन की सुधा या उत्तरा खंड की खबर है एक बड़ी अपडेट और देना चाहता हूं बहुत बड़ा जटका है करमसारियों के लिए जैसा कि आपको मालूम हुगा कि छट्यूजगर में और राजस्थान में पुरानी पेंसर बह बताया गया है कि आम चुनाओं के बाद पुना जो है एनपिस बहाल कर दिया जाएगा और पिंसन इसकीम को क्लोज कर दिया जगवन अब बताएए जहां पुरानी पेंसर बहाल हुई थी जिनके का खुसी का महल था अब बुढ़ापे की लाठी मिल गई उनकी अगर लाठी कि छिन जाए तो क्या होगा फिलाल अभी ऐसा हुगा नहीं लेकिन समाह चार पत्र में बताया गया जैसा कि आपने पर देख रहे हैं पांच दिसंबर की खबर है कि पुनानी पेंसन खतम की जा सकती हो नहीं पेंसन बहुत था पुना सुरू की जा सकती है और कब होगा हम च चुनाओं के बाद या इस्टार्ट हो जाएगा एन पीएस पुना अब ओपीएस वाले क्या करेंगे वेचारे एक और बड़ी अपडेट देना चाहता हूं सीजियल दो जाटेस में यूपी भिहार के 1788 वाओं का चैन हुआ है यूपी भिहार की वाओं का जलवा है देश स सब्सक्राइब को मिला सफलता चैनितों के अंक सिद्ध वेबसाइट पर अप्लोड किया जाएंगे एक बड़ी अपडेट और देना चाहता हूं तीन बार चालान होने पर निर्स्थ होगा लाइसंस तो मुख सची दुर्गा संकर मिलस्थ ने निर्देश दिया है कि सड़क दुरगटना को रोकने के लिए 15-31 इसंबर तक सड़क तुरच्छा पखवारा आयुद किया जाएगा दुरगटना के प्रतिलों को जागरू कि जाएगा लगा ता तीन बार चलान होने पर लाइसंस रद कर दिया जाएगा निर्स्थ कर दिया जाएगा बीए डिग्री धारियों को लेकर कल आदेश आया जैसा कि इस चनल के मादिम से आपको बताया गया था कि बीए डिग्री धारी 22,000 प्राद्विक सिच्चकों को रहा हूं बहुत बड़ा जटका है इवाओ के लिए अभरतियों के लिए अब नए सीरे से भनना होगा पद हाइकोनिका की सिच्चक नुक्ति के छटे चरण में पहली से लेकर पांच वे की डिग्री धारी की नुक्ति हुई थी उससे अब नए से भनना होगा राज सरकार क एन सीटी की ओर से 2010 में जारी मुल अस सुचना कि अमसार योग उमिद्वारों से ही नुक्ति करनी होगी तो यह अब तक कि सबसे बड़ी ख़़र है व्रेकिंग नुज है तो इस प्रकार कि अथेंटिक जानकारे में आपको देता रहे तो पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद वीडियो पर अपनी राय जरूर दें